इसलाम लीकुम Suret al-Araf जो है वो हमने श्टार्ट की हुई थि और इसके एंदर हध़रद मुछािजाम का सारा भाखिया है आपने पिछले जो वीडियो सुरत अल-Araf आपको देखनी होंगी उससे पिछला पूरा क्वाक्राइग्राउंट न वो समझा जाएगा तो अभी जो है वो 158 158 से स्टार्ट करनी हैं हमने कुल कह दीजिए या यूह नास के आई लोगो इन्ही बेशक रसूल अल्ग इन्ही बेशक मैं रसूल अल्ला का रसूल मतब कि अल्ला तला जो है न वो रसूसाँ से कह रहें कि आप लोगों को बताएं कि मैं रला का रसूल हूँ अलाइकुम जमिया तुम सब के सब या नहीं कि इस आयस से ये पता लगता है कि रसूसाँ से सलम जो है वो किसी कौम के लिए नहीं थे जिसना बनी इसराइल में बहुत सारे जो रसूल आये थे वो बनी इसराइल के लिए आये थे जिसना इसाइल नजिर जनके पर नाजिल में वेट थी और वह बनीजन के लिए फिस्ताय चार्पना isn martin कर लिए जो कि अग islands कसी कों सुम् सरे लिए आते तुम सस् alguns Prakं जिस पर तो यह दिना क्षजर अग्रात मैं सब्सक्राइब ऊच्पारि संच नभी आ उट जिसना लूत लिए लूत लिए इसलाम जो अपनी कौम के लिए आए थे तो भी एक खास एरिया था जिस तरह आप देख लें आद और जो थी आद और समूत की कौमें उनके वर भी उनके लिए आए थे नभी तो इस सालिए लेकिन यहां से इसारम से पता लगता है कि रसूस हिसलाब को ओलए यह बर किसी इस पैशल एक खास ग्रोक के लिए यह किसी ऐरिया के लिए नहीं आए फल्किए वो पूरी दुनिया के लिए आएं जमिया का मतलब कहते हैं सब के सब यह सारे धूनी जितने भी आप इनसान आएंगे तो उनके लिए अगर हदायत है तो उनको हदायत के लिए रसूस असलम की तरफ आना होगा तो अल्लाजी लाहु मुलकु समावाती वल अड़ और इसमें ये बताया जा रहा है कि वो ही तो है जिसके लिए है बादशाहत आसमानों की भी और जमीन की भी ला इलाह इल्लाहु नहीं है मबूद मगर वो ही युही वो जिन्दा करता है वो युमीतू और वो मारता है यानि कि ल्लाज ताला के इफ्तियार में है कि वो किसको जिन्दगी देता और किसको मारता है आमिनू तो तुम इमान लेकर आओ बिल्लाहि अल्लाह पर रसूली ही और उसके रसूलों पर नभी यी जो के और उसके रसूल पर नभी ही जो के नभी है उम्मी यी उम्मी का मतलब मतलब है जिसको लिखना पढ़ना ना आता हो हमारे जो रिखना पढ़ना नहीं आता था वो कातिबीन उन्हें रखे तो जब भी वही आती थी ना तो वो जो है उसको सहाबा कराम से लिखवाते थे आयते आयतें अल्ला थी वो जो यूमिन हो जो के इमान लाए बिल्ला ही अल्ला पर वो काली माती और उसके कलमात पर वत्त भी हो और उसके पाल उसकी पैरवी भी कि ला ला कुम ताक्षायद के वो तातादून वो हदायत पाज है तो इसकी जो है न डिटेल वो हम यहां से देख लेते हैं 158 है न यहां से इसका डिटेल पता लगेगा कि इस पेगंबर इस पेगंबर नभी उम्मी की पैर भी सियार करें जिसका जिकर नहीं यह जो है यह थोड़ी से अगली आयत का है 157 है न हाँ यहां से जो है न इदो से मिल रहा है इसका एए मुहम्म्म्म्म्म्म कोहो कि एए इनसानों मैं तुम सब की तरफ उस खुदा का पेगंबर हूँ जो जमीन और आसमानों की बादशाही का मालिक है उसके सिवा कोई खुदा नहीं वो ही जिन्दगी बखषता है और वो ही मोद देता है पस इमान लाओ अल्ला पर और उसके बेजे हुए नभी उमी पर जो अल्ला और उसके इर्शादात को मानता है और पैर भी तियार करो उसकी उमीद है कि तुम राहे रास पालोगे तुम नदेँ, इसमें यही बताया जा रहा है कि रसुसी सिलम में यादायत को मनना चाहिए और उसके इसमान पर और सारे इंसानों को आधिर नभी सिलेक्ट की है और अनगी के पास जमेन आस्मान की बाद़्चाहत है और उसी खुदा ने रिसुसास सलम को स्लेक्ट किया था, एज़ा आखरी नबी जो के तुमाँ इंसानों के लिए हदायत है हदायत है और ला इला हिला हूँ और अल्ला तलब क्या है? अल्ला तलब वो है जिसके सिवा कोई माबूद ही जिन्दा भी करता है और मारता भी है तो अल्ला तलब फर्मा रे हैं कि अईमान लेकर आओ एल्ला पर और उसके बेज़े हुए नबी यानि ommi रिसूसास सलम पर अल्ला जी वो जो और भी कोन है? वो है जो ग्यूसके अर इमान लेकर आते हैं एक हदीस भी है ना जिसमें लिखा हुआ है कि रुसुल सेलम जो है वो चलता फिरता कुरान है यानि कि रुसुल सेलम ने अमल भी करके दिखाया लाला कुम्ताता दून ताके तुम जो हो उससे हदायत पास सको 158-159 आयत करते हैं वो मिन कौमी मुसा उमातुन और मुसा की कौमें से भी एक गरोह था याहदूना जो के हदायत देता था बिलहाक की हाक की वबी ही यादिलून और हग की भी हदायत करता था और हग के मताबिक इनसाफ भी करता था आप इससे पता लगता है कि मुश्य लिए से जो कौम थी बनी इसराहिल उसमें कुछ लोग अच्छे भी थे सारे नाफर्मान नहीं थे वो मुश्य जो मिजोरिटी थी वो नाफर्मान थी लेकिन कुछ थे कुछ चंद लोग ऐसे थे और ऐसे लोग रहते हैं दुनिया में जो के हकीकत के अंदर कताब को जो है उसके उपर फोलो करते हैं उस पर अमल करते हैं तो बनी से जाई यानि कि मुश्य लाइसलाम की कौम में से भी एक ग्रोव ऐसा था जो के हदायत के उपर था और फैसले भी जो था ना वो इनसाफ पसंद करता था काटने को लेदा करने को काफ तों एन कता किता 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 तालुक करना मतलब किसे ओना का मत तलब है हमने हून को हूम का मतलब बनी इसराइल को तो मतलब कि Allah तरह ने लड़ा लड़ा कर दिये इसना था उनके जो ग्रोव बनाए ना कितने बनाए इसना था अश्रा, अश्रा कहते है दस को इसना हो गया दो तो तैन प्लस टू ट्वैल्फ तो इसका मतलब यह कि बारा जो जो ग्रोह यह कभीले बनें वो बाराँ बने थे 23 इसराइल को डिवाइट कर दीए थिंग जो हदो युकूब आ इसलाम थे उनके जो थे 12 बेटे थे तो वो फिर 12 कभीले बन गैंगे ओँगे न उमामा उगरोफो वह आउ है न फिर आज़ाने वही की इला तरफ मुसा मुसा के कब वही की जब इस जब इस तसका हूँ जब मांगा उस से यानि कि मुसा लैस साम से सवाल किया कौम हूँ उसकी कौम ने इन द्रिब के तुम्हारो भी असा का अपना असा असा कहते हैं लाठी को हजर हजर कहते हैं पत्थर पे हाज चारा पत्थर के उपर तो मतलब कि जब मुसा की कौम ने का कि हमें पानी चाहिए जब उन्होंने पानी का सवाल गया तो फिर मुसा अलाहिसलाम ने अल्ला की तरफ देखा तो अल्ला ताला ने मुसा अलाहिसलाम को ही हैं और ये असा ये वही वाला असा है मुसा का जिससे वह बक्रियां भी चुराते थे और ये वही वाला असा जब हमने पीछे पड़ा था जिसस EPA जो है वह साम भी बन गया था जिब फ्रॉं ने जब एक पूरी जो है तो माढ़िशा लगाया था उसने मिदान के इंदर जहां पर मुखाबला हुआ हुआ था मुख्षा का जाधवरों का उस में भी यही वाला असा था जो कह सांबदा नियुए, तो इसी ऑसा से र किया था वह जो समूंदर था इसी एक भी रvitic on परहान वह दूगो थार वहां Net तो वो जो समündर में रस्त बना था हूँ है एक यहां था तो यह प्रोट अरे फिर देखे प्छने हों और आ उच्छर्न हो ऩहां कि अब पर उच्छ रnewड हो वो फिर आप सारा सोनेंगे तो आपको पीछे सारा बैग्राउंड समझ आजेगा तो जब उसके जब आपने मुसे लिए साम को जब हुकम दिया और वो जो था पत्थर के ऊपर जब असाम आ रहा है तो बारा चश्में उसमें से निकले हैं और इस नाता अश्राता वही बारा अईना चश्में निकले हैं कद आलिमा कुलू अनात कद आलिमा तो जान लिया कुलू अनासिन हर कभीले ने हर ग्रो ने मश्रबह अपने पानी पीने की जगा को मश्रब कहते हैं पानी पीना गाट जहां से पानी निकलता है वहाँ पे जो है ना सबको पता लगया कि हमारा कौन-कौन सा चश्म है ताकि लडाई जगडाई ना हो वजलना और उसके इलावा फिर अलाई ने वो किया नेमत की कि वजलना और हमने साया कर दिया अलाहिम उनके उपर कि इनके उपर बनी इसराइल के उपर घमामा बादलों का वअंजलना मतलब कि देखिए Allah तरह ने उनको दूप से बिचाने के लिए भी बादलों का जो है साया कर दिया और अंजलना और हमने उनके उपर नाजल किया हमने नाजल किया अलेहिम उनके उपर मन वसल्वा मन और सल्वा जो है न वो हमने उनके उपर नाजल किया मन और सल्वा यह खाना था उनका बनें बनाया उनको खाना मिलता था तरय बपने मन और सल्वा यह परिंदे थे और कुछ मेवे की त糖 list . मेवे की तरह की तौना यह चीजह थी चो कि आसमान से आती थी और यह खाते थे मतलब बैटे बठाए इनको पो जो है खुराग भी मिल रही थी और दूब से हिफाधत के लिए इस सेखाज़ाद के लिए अटनी गरमी थी वह पर उसे हिफाज़त के लिए ल्ग ने बादल भी निखा ओड़ फार रिख लेए। पानी भी मिल रहा है और बादलों का साया भी है मतलब हर चीज इनको बैठे बठाए मिल रही है कोई मुशक्कत नहीं करनी पर रही है कुलू तो फिर आल्ला तलह ने का कुलू खाओ मिंत यी बाद इस पकीजा रिक्स में से मा रजक नाहूं जो के हमने तुम्हें रिस्क दिय करना उनारा जुए अल्ही होट खाओ में जिय हर नहीं पर लिक्न कश्रीज आ अपनी जानुपने जो बंत पर घृप और घảreek़ हम जो खुदी करते हैं रही हम तरह ओंगर झालत भा रिकार फैसले लेते हैं तो फिर ऊंजांज जो जनाम्वहाले और सुक्ती सर्य आपक्र आप ओगतनेयं पड़ते हैं। यहूदी बनी इसराइयल इन को मननु रव देखी हमाने, ठूप और जए बादल और फद पानी करते हैं मिल रहे हैं। ऐस्पाेने का सु इस देखा चाहिं का हम थाक गய मननु जलसतोय हुआ हमान कि गाएं। यह सुइद बक्रा में पूरा हमने पड़ा था तो देख लें मतब इनको रास नहीं आई इजद और बैठे बठाए जो चीज मिल रही थी वो उसके ओर भी नाशुक्री की एक तो उन्होंने कदर नहीं की दूसरा आए कि नाशुक्री की और तीसरा आए कि उन्होंने दूसर क्या है पूरा देख भी नाशुक्री की आए जाए जा दूसरा आए जब बढ़ रिख ज़गाव जाए जो पर दूसरा नहीं को नाशुक्री कार प्र जाए करते हैं पिर जाके वहां हो इतने महीनों बाद श्राए एक पसल तियार होती है फिर आप साहते हैं और उसके तो तब आलाध ने का कि ठीक है तुम वो जमीन है उसको जाके फलस्तीन में तब थे लो तो आलाध ता कि वहां जाओ वहां पर उन्से जंग करो और वहां पर जो है वह सारी चीज़ से मिल जाएंगे आई थिंग आरीहा जैरी को फलसीन वाली जमीन का एरिया ही था वहां पर बड़ी मजबूत कौम रहती थी लेकिन वो काफिर कौम थी तो फिर वो हमने पीछे भी पड़ा हुआ है उसमें भी इनोंने जो है नाफरमानिया की है इसमें भी उनने का कि मुसा तुम और तुम्हारा खुदा आजा के लड़े हम तो नहीं लड़ेंगे उस कौम से वो जो कौम थी वो बहुत ज़्यादा वो थी बड़े बड़े जिसामत वाली थी और बड़े ताकतवर कौम थी तो बात में जो है इनकी ये चाल इस सजा के तोर पर बिर अला तहला ने इनको सहरा में 40 साल तक रखा था बनी इसराहिल को पिर इनकी जो अगली नसल आई थी ना वो क्यूंकि अज़ाद महौल में जो है उसकी परवरिश हुई थी ये वाले जो थे ये फरॉन के पास जो रहते गुलामी के अंदर तो इनके दमाग भी जो थे ना वो गुलामी टाइप बन गयते इसकी इनके पास हिम्मत नहीं थी वो जो अगली नसल है उसने फिर जो है वो शेहर फतल अस्तीन का जो है वो एरिया फता किया और फिर वहां लेकिन उसमें उसने ना फिर्माने की लाटना ने का ता कि जब तुम जाऊगे जब तुम फता मिलेगी तो तुमने था चुकर करते है जुकर और आज शी के साथ जाना है बाखिल के माँ और असकी बख्षिश मांगनी थे उस पे भी उन्होंने घरूर तकबर किया और बख चीज के अपर उन्होंने जो है नाफ फर्माने किया बनी इस्राइल वालोंने शुक्र नी किया लगा तरह ने इनके उपर बहुत सारी चीजे इनको दी है बैठे बठाए और इसके लावा किताब भी दी हदायत भी इनको दी हर मोज से कितने ज्यादा इनको दी हैं लेकिन इन पड़ा में भी पड़ा था उसमें भी लिखा हो है के यह सुझ को जब इनोंने देखा था यहुदी ने पीचान गए थे ऐसे पीचानते थे जैसे कि अपने बेटों पीचाना जाता है लेकिन इनकार कर दिया माना नीना तसरीम नी किया क्यूंके यह उन्ही निन की नसल से आया था बनी इसराइल में से अर्बों की नसल में से आया था तो ये जो हस्द है ना इसकी वैसे इन्होंने जो है ना रसुसा सलम को उनको मानने नी दिया और दूसा ये कि अगर वो मान लेते तो फिर उनको उनके जो इमाम थे उनके जो उल्मा थे यहूदियों के उनको अप बाद्चाहत और अपना वो जो रोब असर रखा हुआ था वो खत्म हो जाना था और रसुसा सलम के अंडर उनको आना पड़ना था इसलिए उन्होंने नहीं माना और सिर्फ मानना नहीं वो तो एक लादा चीजा है लेकिन दूसरा ये किन उनने साधिशें भी बहुत की और कत ये लोग यही कर रहे हैं ये यहूदी जो है इसराइल ये इंडिया जो है आपका ये सारा हिंदू का है उनके साथ मिलके पाकिस्तान के खिलाफ बनसूबे बनाते हैं और काफी जो है आइधिंग बाला कोट का वाक्या था कुछ ऐसे थे इंसिरेंट माजी के अंदर जो है ये यहूदी जो है उनके एजेंट भी पकड़े गए हैं और उनकी जो आर्मी थे कुछ लोग थे वह भी पकड़े गया है इंडिया के साथ मतलब ये आपस में ट्रेनिंग भी करते हैं और मुसलमानों के खिलाब प्लैनिंग भी बनाते हैं तो आप जो ये हूदी है वह दो तीन हजार सा लोगें वो गिरा पड़ा है अल्ला तला ने इनको सजा के तोर पे दूसरी कौमों के जरीए से इनको जो है कतल भी करवाया फिर लास्ट जो इनकी सजा थी वो हिटलर के तूरू थी साथ लाग आई थी या चालिस लाग यहूदियों को भी कतल पिया और इ आई थी खलाफत इसमानिया में जो आखरी जो थे खलीफा सुल्तान अब्दुल्हमीद थे उनीस उनीस की बात है तब यह खत्म हुई है खलाफत खत्म हुई है तब इनको मोका मिले है फलस्तीन दुबारा हासल करने का मोका मिले है वरना जो थे यह उसमानी सल्थनत उनके यह हैं वह इनों बड़ी कोशियों कीई लेकिन वहां पर भी इंको जुरत ने मिली जुरत पर इनको इनको मुका भी ना वह लोग इतने मजबूत थे उन्होंने इनको जमीन खुरीद नहीं नहीं दियो ना एंपर उनको आने दिया हिसाय अज देखे Missouri नहीं हुथ आए किम नहीं होग हैं 달ries अज देखने इसायी हुदियों के साथ यह मिल गया है ये कहतंmileरे कि उयनिवे में प्राइजूं के साथ जहिए हैं हैं इस चाहिके यह में भी आए मः रखेखे Please कमें बात से खिर हम आए द्रशी से उसाय good life खिलाफ था इसलिए तो नोंने इस POP की रियास्ट को शर रसून था। उसको खतमлон रूइ. पीर उनोंने बैंकिंग का सिस्टम बनाया यहուदियों ने व différentes पोब केुए तो बैंकिंग यह नहीं कर सकते थे। पिर उस बैंकिंग के थूँ इन्होंने पैसा ज्यादा कठा किया और वहां से पैसा कठा करके इन्होंने जो उद्योंने कारोबार शुरू किये कारोबार से इतना ज्यादा पैसा कठा किया कि सारी दौलत इन्हीं के पास है अब उसी दौलत के थूँ यह जो है ना क्या कहते ह हैं हैं जो पूरे मुलक अंदर जितनी भी आपकी हकूमत इन चलूए उनके सियासतादानों को खरीदते हैं और अपना जो है कनून लेकर आते हैं तो मतलब यह पैसे के जरीये से पूरे यह दुनिया के ऊपर और हमारे उकमरान है वो बिकते हैं और सिर्फ इन्नों ने हमारी हकूमत को नहीं बलके करें बलके उसी पैसे को उसी पैसे के जरीए से ये जो हैं ये सिर्फ सियासत दानों को नहीं खरीद रहें उसी सियासत के जरीए से पैसे के जरीए से ये जो हैं आपका मीडिया को पुमोट करें, क्योंकि तुमाँ पर हम फंसके टेक्सिस हां हो बचानी तरह नहें, ब प्रमोट करते हैं कपड़ पहने का तरीका बताते हैं आपको उठने बैठने का और मेल जोल का आपको क्लासिस भी बताते हैं कि आपने किस तरह रहना है और कौन सी आपकी क्लास होई तो वो जो चीजे ना वो यूथ जो हमारी नोजवान नसल है उनके दमागों में बैठ जाती है एक मीडिया के उपर वो इन्वेस्ट करें दूसरे हमारे एजुकेशन के अदर से हमारे इ अभी हर चीज किलाफत राष्टा ये सारे सब्जेक्ट्स हैं तारीख इसलाम है ये उन्होंने निकाल दी है हमारे निसाब में से इससे ये और अपने अपने उन्होंने इंग्लिश के नसाब डाल दी है इंग्लिश को जो है वो बहुत ज्यादा दे दिया कि यही सारा आपके शुकिल्स है लाधा है डिल्स भी नहीं है सिरुफ रट्टा ही है सारा तो इससे यह होगा और अपना उनका दान्जाम यह बहुता है ट्रीकल से वो चोटे से दस तालका बैज्ट्यां नहीं था फूरा ट्रेन ळोता है वो आर निम फी गानता है ऑनका बैलए माड़ कि आहँ से उस पैसे से ना इंवेस्ट करें नोगों को खरीद रहे हैं और विग उश्टस खरीद भी नहीं Aa घरीडंगू हो अछा जो जो अब क्विछ चेंच कर रहे तो कल्च्च चेंच कर रहे सोथ और स्यासत मारी से सीासदानों के जरी गशी एकषे पर teना के सि 안धम, सर्माया कारी निजाम अपना आ लेका है किम आप आ कर दांते हैं, वह किस तरीके से चारे हो किज्ए आप या ही, क्वेकल ये उस पर disciples, वह लुजाए, जिसे हम से हंक्राद कर चाएं किया आप Krista कर ले installment कि आप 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 सियासा दानों है, डिल तो आपकी की जो आवाज नहीं पहुंचेगी पार्लिमेंट में तो मतलब सरमायकारיס ने जो है वोज की जमूरीय frightening कि वोच्वारी के निजाम के इन नजम के दर उन अब हुरीद लेते हैं 對 प्राज स्थोरी जाते हैं। इस्वज़ाymph . यहुदियों सर्मायाकारी जरिए से जो है इम्सजलन की जहुरियत शरमायाकारी को बचाने के लिए । यहां है। यह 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 नजाम नजाम आदे है। तो यही है और आदे दूसरे जो मुल्क है उसमें कम्यूनिजम और सोशलिजम है तो उसमें वो डिक्टेटर्शिप आजाती है आजिए में हो दो आजिए जो है तो इस तरीके से ना पूरा दुनिया पे आपके नाइनसाफी है क्योंकि सरमायकार मुझ्टी जो है जब ज्यादा पैसे है वह एश जाते है वो इस इशरत के एंदर चलेजाते हैं कोई-कोई होता है जो अपने उकात के अंदर रहता है आपके लेबर तबका आजाएगा, वो जो लेबर तबका है, मजदूर तबका, वो कितना कि वो तो सारा दिन ही अपना मेंनत करता रहता है, और फिर भी उसका गुजारा नहीं होता, तो वो फिर एक लास बन जाती है, रिच क्लास और पूर क्लास, तो वो जो पूर क्लास है, तो आपके पूरी दुनिया में यही चीज चीज चल रही है और अगर आप देख लें तो ऐसे ही है पूरा नजाम ही ऐसा चल रहा है अब इसलामिक सिस्टम है उसके लिए इफगानिस्तानियों ने जो है कोशिश की है बीस साल उन्होंने जो है कुर्बानियां दी है तो वो लोग सही है देखें आला तला ने उनकी मदद भी की है वो जो इसके पास इतनी ज्यादा हाई टेक्नोलजी यह वह भी जो है अफगानिस्तान के सामने जुक गया है क्यों अफगानियों का इमान इतना स्ट्रॉंग है उनको टाइम लगेगा क्योंके भी पूरा तरीके से इंप्लिमेंट करना बहुत असान नहीं है मुश्किल है लेकिन वो जो है हमें चाहिए कि हम अफगानियों का साथ दें क्योंकि वो जो है न वो कोशिश कर रहे हैं इसलामिक सिस्ट्रॉम को कायम करने के लिए उसके लिए उन्होंने जाने भी दी है कुर्बानिया भी दी अब इसलामिक सिस्ट्रम नहीं ना आ रहा है इसलामिक समारा जो निजाम है वो खत्म होए काफी देर होगी है रसूस असलम के थूरू आया था फिर उसके बाद खलाफत के जरी तीस साल खलाफत आपकी रही है हज़रत अबुबकर उमर उस्मान और हज़रत अली छे महीने ह अब पर अधिर माविया का दोर स्टार्ट हुआ और वो जो दोर था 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 रहा जाती है बादशाहत का सिस्ट्रम चल पड़ाना लेकिन वह इच्छा सिस्ट्रम था कम असकम इतने नाजसाफियं तो नहीं थी जितनी आज़ है उसके बाद मल्क मलुकियत का आप कि जो स्यासादान आपके जो हुकमरान है वो जालिम है जो आपका नहीं सोच रहे जो अपना सोच रहे है कि पैसा कैसे बढ़ना है अपना और अपनी फैमिली का अवाम जाए जहां मर्जी बुखी मरे चाहे जो मर्जी हो उनको कोई फरुक नहीं पड़ता तो आज पूरे दुनिया के अंदर इसलाम कहीं भी नहीं है इसलामिक नजाम कहीं नहीं है लेकिन जो अगर आप हदीसें पड़ेंगे तो उसमें लिखा हो है हदीसों में कि क्यामत आने से पहले इसलामिक सिस्टम नजाम वो पूरी दुनिया के अंदर काइम होगा वो जब काइम होगा उस तक अपने लोग पता है कब आएगा लेकिन उसका पार्थ हम बन सकते हैं अपनी लाइफ जो है उसको थोड़ा बोट हम निकाल सकते हैं एक ऐसी जमाद के साथ जो के इस काइम करने में कोशिश कर रही हो तो वह जो आइं करके हम कफारा अदा कर सकते हैं काइम होना ना होना वह लाइदा चीज है लेकिन हम अपनी कोशिश कर सकते हैं तो इसी तरह यह हमने पढ़ लिए ऐख वन सिक्स्टी आयते हैं कर लिया है वन सिक्स्टी आयते हैं तो वन सिस्टी वन में लिखा हुए कि वह इस की ला ला हम उसको नो हादिल कर रहा था तो जब उनसे कहा जाता है उसको नो हादिल करियाता वकूलो मिन्हा हाई सुशितू तो फिर अल्द तरह ने कहा कि जब उन्होंने कहा ना कि हमें इस इदर से नहीं खाना खाना मनुर्सल्वा खाका के तंगा आगे हैं पिर अन्हों पर जाए जाके वहां पर जंग करो और वहां पर रहो वह इस कीला जब उन से कहा गया लाहू उन से यनि बेने इस रही से उसकोनो तुम रहो हाजिल करियाती इस बस्ती में वा कूलू और खाओ मिनहा उससे हैसो जहां से शीतुन तुम चाहते हो वाकुलू हित्ता तुन और जब दाखिल होगे तो हित्ता तुन हित्ता तुन कहते जाना और वद्कुलू बाबा वद्कुलू उद्कुलू होते दाखिल होने को जब वो दाखिल हो बाबा दिर्वाजे में सुझा तुन तो सजदा करते हुए जाएं और इस तरह कहते हुए जाएं कि या आला तू हमें माफ कर दे हमें बख्ष दे खातियाती कुम हमारे खुताओं को जो हमसे सरजद हो गई है सनाजीद अलमुसिनी तो हमान करीब जो है इसान करने वालों को जो नेको कार हैं उनको अच्छा बदला देंगे लेकिन हमने पीछे पड़ा था सुद्बक्रा में भी तो इन्होंने जो है न वर्डी चेंज कर दिया था इनको चाहिए था कि अपनी खताओं के बख्षिश मांगते हुए जाते लेकिन इस पे भी बनी इसराइल नहीं माना और जो फता हो गए वह शेहर तो गंदूं गंदूं करते हुए गए अपना जेशन में आते हुए अपनी जो है कामियाबी का फबदल लाजीन जाला मुमिन हूं तो वही न अल्ला तो फर्मा रहे हैं कि उमें से जो जालिम लोग थे उन्होंने जो उनको बात कही थी इसको चेंज कर दिया वही नहीं हित्ता तुम की जगह उन्होंने और सलना तो फिर हमने बेजा अलहीं उनके उपर रिज सन हमने उनके उपर जो है हमने उनको सिजा दी मिन्नसमाई आस्मान से बीमा कानू यजली मूर उस वज़ा से जो वो जुरुम करते थे तो यह रिखना है यहां पर भी अच्छा लिखा हूँ है कि याद करो वो वक्ट जब उनसे कहा गया था कि इस बस्ती में जाकर बस जाओ उसकी पैदावार से अपने हस्बे मन्शा रोजी हासिल करो और हित्ता तुन हित्ता तुन कहते जाओ शेहर के दर्वाजे में सजदा रेज होते हुए दाखिल हो हम तुम्हारी खताएं माफ करेंगे और नेक रोईया रखने वालों को मजीद फजल से नवादेंगे मगर जो लोग इन में से जालिम थे उन्हों ने इस बात को जो उनसे कही गई थी बदल डाला और नतीज़ा यह हुआ कि हमने उनके जुल्म की पदाश में उन पर आस्मान से अजाब भेज दिया यह 162 जो है ना हमारा हमारी आयत होगी है इंशाला नेक्स जो है ना आयत से हम पढ़ेंगे अगला वाक्या और वो जो वाक्या ना वो हफते वाले दिन का है जिसमें इनको बंदर बना दिया गया था बनी सराइल को फिर यह पूरा डिटेल है वो फिर हम नेक्स लेक्चर में दिखेंगे थैंक यू